वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ही मैं आपको बता दूं, आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन एंड उसके आंसर हैं ये पिछले सालों में कई बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, वही सारे इस वीडियो में क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं। और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए इस बार के लिए, जो आपके कल परसों या फिर जब भी आपकी परीक्षा होने वाली उनके लिए महत्वपूर्ण है। तो कुल मिला के ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और ये वीडियो एक तरीके से महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है, जो भी हमारे BA 3rd semester के छात्र जिनका सब्जेक्ट सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र होने वाला है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले प्रूफ देख लीजिए, बीए द्वितीय वर्ष में तृतीय सेमेस्टर यानी कि 3rd semester है और सब्जेक्ट आप देख लीजिए समाजशास्त्र है। प्रश्न पत्र यानी पेपर का नाम है भारत में सामाजिक परिवर्तन तथा सामाजिक आंदोलन। इन्हीं दो टॉपिक्स से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे। मेन आपको question paper का जो नाम होता है उसी से आपको आइडिया लग जाता है कि कौन कौन से प्रश्न और क्या क्या प्रश्न आएंगे परीक्षा में, ठीक है। तो ध्यान से चलिए हम आपको बताते एक एक क्वेश्चन कौन कौन से आपको तैयार करके जाने हैं। चलिए, तो पहला प्रश्न है भैया कृषक आंदोलन, ठीक है। कृषक आंदोलन क्या होता है इसके बारे में बताइए, और ये क्वेश्चन कई बार परीक्षा में पूछा भी जा चुका है, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि अंग्रेजों का जब शासन था, ठीक है, तो अंग्रेजों के शासनकाल में भारतीय कृषि व्यवस्था में व्यापक परिवर्तन किए जाने के कारण कृषि क्षेत्र में हलचल पैदा हो गई। भारतीय किसान आर्थिक आधार पर कमजोर होते चले गए। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के किसान लगान की ऊंची दरों, जमींदारों क्षेत्रों में बेगार प्रथा की कठोरता तथा अनेक नियम विरुद्ध ठीक है, बेदखली से परेशान होने के कारण कृषक आंदोलन सक्रिय होता गया। किसान महाजनों से बहुत ऊंची दरों पर ऋण लेने के लिए विवश हो गए। ध्यान से सुनिए, अभी समझाएंगे, ठीक है। विवश हो गए और कालांतर में इसका प्रभाव किसानों की बढ़ी हुई गरीबी के रूप में उजागर हुआ। प्रारंभिक कृषक आंदोलन में नील आंदोलन जो बंगाल में अट्ठारह से 1860 ईस्वी में सक्रिय हुआ। बीसवीं शताब्दी का कृषक आंदोलन उन्नीसवीं सदी के कृषक आंदोलन की तुलना में अधिक व्यापक, प्रभावी, संगठित और सफल था, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आंदोलन, कृषक आंदोलन का मतलब जो हमारे किसान भाई हैं, जो खेती, जो अनाज उगाते हैं, ठीक है, उनका आंदोलन। अब आप सोचेंगे वो आंदोलन के क्यों, वो आंदोलन इसलिए किए जो किसान भाई थे, जो ठीक है, खाने वाली चीज़ें उत्पादन करते हैं, ठीक है, तो वो क्या है, जब शासनकाल था अंग्रेज़ों का, ठीक है, यानी कि जो हमारे देश में अंग्रेज़ों का शासन पहले था ही, आप सभी जानते हैं, ठीक है, तो वो सभी हमारे जो लोग थे पहले के, उन पे बहुत ज़्यादा अपना शासन करते थे, ठीक है, ठीक है, जितनी भी खेती थी वो अपने हाथ में लेकर, मतलब कि अपने अंडर में लेकर जो आम जनता थी उससे कृषि करवाते थे। वही बताया जा रहा है कि भारतीय कृषि व्यवस्था में व्यापक परिवर्तन किए जाने के कारण कृषि के क्षेत्र में हलचल पैदा हो गई, ठीक है, और भारतीय किसान आर्थिक आधार पर कमजोर होते चले गए, ठीक है, मतलब कि उनका जो क्षेत्र था, उनका जो खेत था, उनका जो एरिया था, वो लोग कब्जा कर ले, ठीक है, अंग्रेज लोग, और कब्जा करने के बाद उन्हीं किसानों को उसी खेत में काम करवाते थे और काम करवाने के बाद उसको उसमें से कुछ हिस्सा उनको देते थे बस, ठीक है, मतलब कि खुद का खेत, ठीक है, और उसमें से कुछ हिस्सा मिले, ठीक है, बाकी दूसरा कोई ले ले, वो वाला सिचुएशन थी, ठीक है। उसके बाद अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के किसान लगान की ऊँची दरों जमींदारी क्षेत्रों में बेगार प्रथा की कठोरता आ गई। यानी एक तरीके से बहुत ज़्यादा जो हमारा किसान था बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया था, ठीक है। ऊँची दरों पे यानी कि ज़्यादा पैसों पे कोई सामान मतलब कि कोई सामान ले तो उसको मिलती थी, ठीक है, ज़्यादा पैसों पे, ठीक है। और अगर कोई चीज़ मान लीजिए कि उस उ, उ, उनसे मान लो अंग्रेज़ लोग खरीद रहे हैं तो कम पैसों में लेते थे, ठीक है। तो ये प्रक्रिया चल रही थी। उसके बाद ठीक है, इस सभी से परेशान होकर जो हमारे किसान भाई थे, ठीक है, उन्होंने कृषक आंदोलन सक्रिय मतलब कि कृषक आंदोलन शुरू करने का आ, मतलब प्रयास किया, ठीक है। तो वही बताया जाए कृषक आंदोलन सक्रिय होता गया धीरे धीरे, ठीक है। किसान महाजनों यानी किसान महाजन जो थे, ठीक है, बहुत ऊँची दरों पर ऋण लेने के लिए विवश हो गए, यानी कि भाई उनके पास जब भाई पैसे नहीं है या फिर कोई समस्या है तो वो ऋण लें यानी कि लोन लेने पर मजबूर हो गए, ठीक है। और ये जो प्रभाव है किसानों की बढ़ी हुई गरीबी के रूप में उजागर हुआ, ठीक है, मतलब कि वो बढ़ता चला गया। प्रारंभिक कृषक आंदोलन में नील आंदोलन, उसके बाद फिर किसानों ने मिलकर एकजुट मिलाकर कहा कि भैया अब हम आंदोलन करेंगे, अब हम किसी के बस में नहीं, हम अपनी ज़मीन है, हम खुद अपना अनाज उगाएँगे और खुद बेचेंगे, अच्छे पैमाने पे बेचेंगे ताकि हमको उससे लाभ हो, ठीक है, हमारा जीवन चल सके। तो उन्होंने प्रारंभिक कृषक आंदोलन जो है वो नील नदी, ठीक है, नील सॉरी नील नदी, नील नदी हमको वो इतिहास वाला याद आ गया, ठीक है, नील आंदोलन, ध्यान रखेंगे आंदोलन में नील आंदोलन शुरू किया जो बंगाल में अट्ठारह सौ उनसठ और साठ ईस्वी में सक्रिय यानी कि एक्टिव हुआ, ठीक है। और बीसवीं शताब्दी जब आई, ठीक है, तो कृषक आंदोलन उन्नीसवीं सदी के जो कृषक आंदोलन की जो तुलना में बहुत अधिक व्यापक और संगठित और सफल रहा, यानी कि पहले जो आंदोलन किया गया आंदोलन किया गया उसमें ज़्यादा सफलता नहीं मिली, लेकिन बाद में जो दोबारा फिर आंदोलन किया गया, ठीक है, बीसवीं शताब्दी में, तो उसमें बहुत ही ज़्यादा जो किसान भाई थे उनको लाभ हुआ, यानी कि वो उन्होंने संगठन बना के और एक तरफा होके, ठीक है, आंदोलन किया और उसमें सफल भी रहे। तो इस प्रकार आप लिखेंगे इस प्रश्न के उत्तर के बारे में। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, इसलिए ज़्यादा हमने इस पर फोकस किया और एग्जाम में आएगा भी, ठीक है। श्रमिक आंदोलन, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। कारखाना अधिनियम के अंतर्गत कार्य के घंटों का पालन, कारखाने के अंदर काम करने की दशाओं में आवश्यक सुधार, प्रौद्योगिक विवाद के दौरान सामूहिक सौदेबाजी की व्यवस्था, तालाबंदी का विरोध तथा आवश्यकता अनुसार हड़ताल की चेतावनी, बाहरी कार्य के अंतर्गत श्रमिकों के लिए उचित रहन सहन की व्यवस्था, श्रमिक के आश्रितों के लिए, ठीक है, उचित शिक्षा की व्यवस्था। आज श्रम आंदोलन श्रमिकों के लिए कारखाने के अंदर और कारखाने के बाहर जिन जिन आवश्यकताओं की पूर्ति होनी चाहिए, यदि ऐसा नहीं होता तो श्रमिक आंदोलन के लिए बाध्य होते हैं। मतलब कि श्रमिक आंदोलन लोग मजबूरी में श्रमिक आंदोलन भी ऐसे ही चलाया जाता है, जैसे कि मान लीजिए कि कोई कंपनी है, कोई फैक्ट्री है, उसमें नियम कानून से ज़्यादा काम लिया जाए। जैसे कि भाई एक जो हमारा पैटर्न बना वो आठ घंटे की ड्यूटी होती है, ठीक है, लेकिन इसमें क्या था, श्रम यानी कि जो श्रमिक लोग थे इनसे ज़्यादा काम कराया जाता था, ठीक है, ज़्यादा काम कराना जा, जाता था, दस घंटा बारह घंटा इस तरह। तो उसके लिए किसान जो हमारे श्रमिक लोग थे, यानी कि जो नौकरी करने वाले हैं या फिर कोई अपना खुद का थोड़ा बहुत छोटा मोटा धंधा कर रहा है, ठीक है, तो उसमें क्या है ना कि वो उस चीज़ को कम करें। मतलब कि जो मान लीजिए कोई नौकरी करने जा रहा है तो भैया दस बारह घंटे ले रहे तो भैया वो कहने का मतलब ये कि या तो आप दस बारह घंटे के हिसाब से सैलरी दीजिए, और दस घंटे बारह घंटे के हिसाब से सैलरी मिल नहीं रही है, ठीक है, और आप हमसे काम ज़्यादा करा रहे हैं, तो या तो फिर आठ घंटे हमारा टाइमिंग कर दीजिए, या फिर अगर दस बारह घंटे करा रहे हैं तो उसकी सैलरी दीजिए, ठीक है। तो श्रमिक आंदोलन इसी सब चीज़ों की वजह से, ताकि लोगों की जो समस्याएँ हैं वो समाप्त हो चुके और उनको एक नियमानुसार जो मतलब कि समय होता उसी हिसाब से उनका बुलाया जाए, उस हिसाब से उनको छुट्टी दी जाए, ठीक है। श्रम आंदोलन के तो कुछ कंडीशन रखे गए, यही सब कंडीशन है कि भैया श्रमिक जो लोग हैं उनको भी अच्छी शिक्षा मिले और उनका अच्छा रहन सहन की व्यवस्था मिले, ठीक है। यही सब चीज़ें श्रमिक आंदोलन की मुख्य मतलब कि जो मेन पॉइंट थे यही थे, इन्हीं की वजह से ये सब हुआ ताकि ये सभी श्रमिक लोगों को भी मिल सके रहन सहन की व्यवस्था, शिक्षा की व्यवस्था, ठीक है, और नियमानुसार नौकरी का टाइमिंग, ये सब चीज़ें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, इन सभी के लिए किया गया था। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। और दलित से आप क्या समझते हैं, ये भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। दलित इनको अस्पृश्य बोला जाता है, को विभिन्न ठीक है, निर्योगताओं का सामना करना पड़ता है, जिससे उनका जीवन नरक में हो जाता है, ठीक है। यानी कि जो दलित लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा ऐसा काम करना पड़ता है, या फिर उनको इस प्रकार के समय आ जाता है कि उनको ऐसा लगता है कि मानो उनका जीवन नरक हो गया है, मतलब कि ना तो उनको रहने का ठिकाना है, ना तो उनके खाने का कोई ए, खाना है, मतलब कि उनके पास व्यवस्था है ही नहीं एक तरीके से किसी भी चीज़ की कि अपना जीवन वो यापन कर सके। वे जीवित रहते हुए मृतक के समान रहते हैं। भाई आपके पास घर नहीं है, बारिश हो रही है और आपके पास खाने के लिए रोटी नहीं है, आपके पास खाने के लिए कुछ व्यवस्था नहीं है, तो आपका जीवन क्या मृतक के समान ही तो लगने लगेगा, ठीक है। जहाँ ठीक है सवर्ण दलितों से अपने को बचाते हैं, वहीं पर दलित की परंपरागत विचारधारा के कारण इस बात का प्रयत्न करते हैं कि कहीं उनसे किसी सवर्ण को धार्मिक कृत्यों के संपादन में कोई व्यवधान न उत्पन्न हो जाए। इसे अस्पृश्य जातीय भी कहा जाता है। छूत छू ठीक है, छूत वाली बीमारी बहुत ज़्यादा है कि भाई ये दलित का है तो इसको ये मत छूने दो, ये दलित का है तो इसके हाथ का छुआ मत खाओ, ये ये बेच रहा है तो इससे मत खरीदो, तो ये वाली भी बहुत सारी समस्याएं हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे दलित के बारे में। और अलग-अलग जो हमारे विद्वान हैं, अलग-अलग जो हमारे समाजशास्त्री हैं, उनके अनुसार अलग-अलग परिभाषा आप पढ़ सकते हैं, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। उसके बाद दलित आंदोलन भी चलाया गया, ठीक है, ताकि लोगों के अंदर भेदभाव जो है वो किसी प्रकार का नहीं रह जाए, सबके लिए एक व्यवस्था की जाए, ठीक है। तो दलित आंदोलन का अर्थ है कि सभी प्रकार के अपने भेदभाव के विरुद्ध और अपने अधिकारों की रक्षा के लिए दलितों द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया कि भैया हमारे, हम भी इंसान हैं, हम भी चाहे जिस भी वर्ग के हैं, कि जिस चाहे जिस भी जात के हैं, हैं तो इंसानी, हमको भी बराबर हक मिलने चाहिए, हमें भी सभी फैसिलिटी मिलनी चाहिए जो अन्य को मिले, हमसे भी कोई सामान खरीदे, हम भी कोई बेचे तो उससे वो खरीद ले, ठीक है। और हमारे पास भी मकान हो, हमारे पास भी खाने की सुविधाएँ हों, ठीक है। ये सब कंडीशन रखी गई दलित आंदोलन में, ठीक है। आज भारतवर्ष में दलित आंदोलन गांव कस्बों से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक हो रहा है। अंग्रेजों के शासनकाल में भी दलितों के समर्थन में प्रांतीय और राष्ट्रीय स्तर पर आंदोलन हुए। राष्ट्रीय स्तर पर महात्मा गांधी तथा ठीक है अंबेडकर के दलितों के आवाज़ की दलितों के आवाज़ को उठाया, मतलब कि ये नहीं कि किसी के साथ भेदभाव किया जाए। फिलहाल अब तो ये जो व्यवस्था है मतलब कि दलितों वाली बहुत ही ज़्यादा कम हो गई, लेकिन ऐसे भी बहुत सारे अभी भी करंट में भी ऐसे बहुत सारे क्षेत्र हैं जहाँ पर ये सब वाला सिस्टम चलता है, मतलब कि छुआछूत वाला या फिर उन उस वो इस जात का उस धर्म का उसे मत लो उससे मत बोलो, ये सब चीज़ें भी, भी कुछ क्षेत्रों में चल रहे हैं, लेकिन काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा सुधार आया है। आप लोग आप देखते हैं कि कोई भी कोई भी किसी भी जात का आसानी से वो अपने साथ बैठा लेता है, खिला पिला लेता है अपने घर पे, तो अब बहुत कम हो गया है, ठीक है, लेकिन अभी भी कुछ क्षेत्रों में है। तो ये आंदोलन चला गया। महिला आंदोलन जो कि प्रमुख आंदोलनों में से एक है, जो कि हाई लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए भी है, ठीक है। उन्नीसवीं सदी के आरंभ में से ही महिलाओं की स्थिति में और उनकी समस्याओं के समाधान के लिए समाज सुधारकों ने अपने अपने ढंग से कार्यक्रम बनाकर उनकी दशा में सुधार के लिए प्रयास किया। यानी कि उन्नीसवीं सदी से ही महिलाओं की जो कंडीशन है, जो सिचुएशन है, या फिर उनके पास जो समस्याएँ हैं, उनको समाज तक पहुंचाने के लिए, समाज में सुधार लाने के लिए, ताकि पुरुष को जो सुविधाएँ मिल रही वो महिलाओं को भी मिले, पुरुष जिस नज़रिए से देखा जाता है उस उस नज़रिए से महिलाओं को भी देखा जाए। अगर पुरुष किसी भी क्षेत्र में आगे बढ़ रहा तो महिलाओं को किस क्यों क्यों ऑफर नहीं दिए जा रहे हैं। तो इन सभी की जो समस्याएँ हैं समाज में, उनको सुधार करने के लिए जो समाज सुधारक हैं वो काफ़ी हद तक अपना प्रयास करते गए और उसको दिन प्रतिदिन सुधार के लिए प्रयास कर रहे हैं और करते भी रहेंगे और किए भी, ठीक है। और महिला आंदोलन में पुरुष का भी योगदान रहा है। कुछ अग्रणी महिलाओं ने स्वतः अपने प्रयासों से महिलाओं की समस्याओं के समाधान के लिए प्रयास किया, यानी कि बहुत सारी महिलाएँ जो हैं वो मिलकर उन्होंने कहा कि भैया आंदोलन छेड़ते तभी हमको पूरा न्याय, हमको पूरा भी पूरा जिस तरह एक पुरुष को छूट मिलती है हर चीज़ में, वो चाहे जो भी हो, और जिस नज़रिए से पुरुष को देखा जाता है हर क्षेत्र में, उसी नज़रिए से हमको भी देखा जाए, चाहे वो जो भी क्षेत्र हो, चाहे आपका राजनीतिक क्षेत्र हो, चाहे आपका सामाजिक क्षेत्र हो, ठीक है, आप कहीं आ भी जा सकते हैं, ठीक है, कुछ भी कर सकते हैं लीगली। इन सब पे, इन सब मतलब इन सभी की वजह से ही आंदोलन छेड़ा गया कि हम भी पुरुषों से कम नहीं है, ठीक है। और अनेक संगठन जैसे ब्रह्म समाज, आर्य समाज, प्रार्थना सभा, एनी बेसेंट, ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी आदि का सहयोग मिला महिला आंदोलन में, ठीक है। और स्वतंत्रता प्राप्त के बाद भी महिलाओं ने मूल्य वृद्धि के खिलाफ के खिलाफ तेलंगाना राज्य के निर्माण के लिए बोध गया, ठीक है, बोध गया आंदोलन, चिपको आंदोलन, महिला यौन उत्पीड़न के खिलाफ संघर्ष, दहेज प्रथा विरोधी आंदोलन, महिला आरक्षण आदि के लिए आंदोलन किए गए कि भैया महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए, ठीक है, और दहेज प्रथा जो एक नहीं होनी चाहिए, ठीक है, इसको पूरी तरह नील कर दिया जाए, ठीक है। और ये सब चीज़ें की गई महिला आंदोलन में, जो कि परीक्षा में कई बार रिपीटेड, इसलिए मैंने ज़्यादा समय आपको दिया और हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आएगा ही आएगा। पर्यावरण आंदोलन भी महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में रिपीट हो चुका तो तैयार कर लीजिएगा इसको भी। दलितों से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, मैंने ऊपर बता दिया, चाहे ऊपर वाला है चाहे ये आए, आएगा जरूर, ठीक है।
घरेलू हिंसा के प्रमुख स्वरूपों का उल्लेख कीजिए, ये भी कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। घरेलू हिंसा से जुड़ा अति लघु उत्तर में ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ठीक है। घरेलू हिंसा का स्वरूप, ठीक है, प्रच्छन्न होता है। अधिकांश महिलाएँ उसे तब तक छिपाती हैं जब तक या उनकी सहन शक्ति की सीमा को पार ना कर जाए। मतलब कि महिलाएँ जो होती हैं वो कोई ना कोई चीज़ को होती है वो बहुत ज़्यादा छिपा, मतलब कि कई चीज़ें होती हैं जो छिपा ली जाती है, वो बहुत सारी सहन शक्ति उनके अंदर होती है, ठीक है। लेकिन वैसे भी उस तरह वाली बात है तो वो ज़रूर <laughs> मतलब कि बता ही देती हैं। आप लोग ने सुना होगा कि महिलाओं के बात में, मतलब कि महिलाओं के पेट में बात जो है पचती नहीं, वो शेयर कर देती है। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं उनकी सहन शक्ति बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको आप अपने गूगल पे इंटरनेट पे सर्च करके पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल है, ठीक है। प्रगति, ठीक है, प्रगति तथा विकास, इन दोनों में से क्वेश्चन एक फंसेगा गारंटी के साथ, वो अति लघु उत्तर में आए चाहे लघु चाहे दीर्घ में आएगा जरूर, ठीक है। तो हो सकता आ जाए कि प्रगति की परिभाषा दीजिए, हो सकता विकास की परिभाषा आ जाए, या फिर इसकी विशेषताएं आ जाए, हो सकता कि अंतर आ जाए। तो आप किसी भी प्रकार का प्रश्न आएगा तो आप उत्तर लिख देंगे। और ये काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, इसमें अंतर आपको बताना है। पहले भैया प्रगति इच्छित परिवर्तन है, अतः इसमें दिशा पूर्व निश्चित होती है, जबकि विकास कल्याणकारी परिवर्तन है जो आर्थिक विकास तथा भौतिक समृद्धता से संबंधित है। और जो प्रगति प्रत्यक्ष रूप से मूल्य निर्णय से संबंधित होती है, जबकि विकास मुख्य से अप्रत्यक्ष रूप से संबंधित होता है। और प्रगति में परिवर्तन के कारण एक अवधारणा अपने अंतिम स्तर को प्राप्त होती है, जबकि विकास में विकास अंतिम स्तर की ओर ले जाने को एक साधन हो सकता है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे प्रगति और विकास के बारे में परिचय और उसमें अंतर और उसकी परिभाषा। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, काफ़ी हेल्पफुल, कई बार आ चुका है इसलिए मैं बता रहा हूँ, तो तैयार कर लेंगे, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के बारे में बताइए। संस्कृतिकरण काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन कई बार आ चुका है परीक्षा में, ठीक है। संस्कृतिकरण की विशेषताएं बताइए, संस्कृतिकरण की परिभाषा दीजिए, अर्थ बताइए, ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आपको उत्तर लिखना है कि एक हमारे प्रमुख विद्वान व लेखक है जिनका नाम है श्रीनिवास, इन्होंने कहा कि सामान्य रूप से सांस्कृतिकरण एक जात को जातीय, ठीक है, संस्तरण में ऊंचा पद प्राप्त करने के योग्य बनाता है। संस्कृत की प्रक्रिया के अंतर्गत केवल उच्च जात के रीति रिवाजों और आदतों को नहीं बल्कि उनके विचारों, मूल्यों तथा आदर्शों को भी ग्रहण करना आता है, ठीक है। वंश समूह के क्षेत्र में सांस्कृतिकरण वंश के महत्व पर जोर देता है और इसलिए उच्च वंश के साथ समरूपता स्थापित करना भी सांस्कृतिकरण की प्रक्रिया में आता है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे सांस्कृतिकरण प्रक्रिया के बारे में। जो आपके कल्चर है, जो आपके रीति रिवाज है, ये सब देखिए जात के ऊपर ये नहीं कहा जा सकता कि जात के ऊपर निर्भर करते हैं। आप कोई भी जात के हो, अगर आपके पास में, ठीक है, मैनर है, आपके पास अच्छी बातचीत करने की वैल्यू है, क्वालिटी है, तो आप एक अच्छे और कल्चर वाले इंसान हैं। यही होती है एक संस्कृतिकरण की प्रोसेस। यही सब होता है कि भैया हमने अच्छे से अपनी बात की, हमने अपने रीति रिवाज को फॉलो किया, ठीक है, यही सब आता है इसमें, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इस बात को ध्यान रखेंगे।
सामाजिक उद्विकास, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में आ चुका है ये भी। और सामाजिक उद्विकास की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, सामाजिक उद्विकास की विशेषताएँ बताइए, ठीक है। और इसी से जुड़े और भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि सामाजिक उद्विकास की विशेषताएँ प्रस्तुत हैं, ठीक है। उद्विकास का संबंध परिवर्तन से होता है, ठीक है, ये पहली विशेषता है। दूसरी विशेषता यह है कि यह एक परि एक ऐसा परिवर्तन है जिसकी अनेक अवस्थाएँ होती हैं उद्विकास की, ठीक है। इसी तरह आपको तैयार कर लेना है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन एवं सामाजिक उद्विकास में अंतर बताइए। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन और हंड्रेड परसेंट आने को उम्मीद है एग्जाम में, तो इसको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में पश्चिमीकरण पर टिप्पणी लिखिए। ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ओके। अगला कि सामाजिक संरचना के अर्थ को स्पष्ट करते हुए या फिर स्पष्ट कीजिए तथा संरचना के तत्वों को विवेचना कीजिए। तो ये हाई लेवल का हंड्रेड परसेंट आने वाला उम्मीद है परीक्षा में और श्योर है, हमेशा आता है, इस बार भी आएगा। सामाजिक संरचना की परिभाषा आप लिखेंगे कि यद्यपि सामाजिक संरचना को समाजशास्त्र में केंद्रीय अवधारणा माना गया है तो भी इसके अर्थ और लक्षणों को लेकर आज भी मतभेद पाए जाते हैं। वहीं पर प्रमुख हमारे एक विद्वान हैं समाजशास्त्री, जिनका नाम है दुर्खीम, जिन्होंने समाजशास्त्र को वैज्ञानिक स्वरूप प्रदान करने का प्रयास किया है, ठीक है, तथा कुछ सीमा तक उसमें सफल भी रहे हैं और सामाजिक संरचना की अवधारणा को स्पष्ट व्याख्या नहीं की है, बल्कि इन्होंने इस क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा सफलता भी हासिल की है, ठीक है। इसी तरह परिभाषा लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आएगा जरूर। संरचना का अर्थ सामाजिक संरचना का श्योर है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया उन्नीसवीं शताब्दी में होने वाले सुधार आंदोलन के प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन भैया कह रहा है कि उन्नीसवीं जो सदी थी उसमें कई सारे जो सुधार आंदोलन जो मतलब कि आंदोलन किए गए थे, ठीक है, उसमें क्या क्या सुधार आए उसके प्रभाव बताइए। और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कदार आता है। उत्तर आप लोगों के समस्त पूरा प्रस्तुत है। हमारा इस समय क्या है ना, इतनी ज़्यादा वीडियो बनाने के कारण थोड़ा हमारा हेल्थ जो है ना वो सही नहीं है, लेकिन फिर भी हम आपको क्वेश्चन आंसर और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भैया कि सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा, ये हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, अति लघु दीर्घ किसी में किसी ने पूछा जरूर जाएगा और तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ये प्रश्न बहुत ही हेल्पफुल है और इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सिलेक्ट करा दे रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे कि सूचना प्रौद्योगिकी से आप क्या समझते हैं, सूचना प्रौद्योगिकी के मुख्य प्रकार बताइए। ये आज के टेक्नोलॉजी के हिसाब से क्वेश्चन है, ये कॉमन है, ये तो आएगा ही आएगा, क्योंकि आपका जो इंडिया वो डिजिटली पूरी तरह होता जा रहा है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है कि टेक्नोलॉजी से संबंधित क्वेश्चन तो आएंगे, ठीक है। तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं कि वर्तमान समय में या फिर वर्तमान युग में सूचना प्रौद्योगिकी समाज परिवर्तन का सबसे मुख्य और मेन स्रोत है। आज जैसे जैसे विभिन्न समाजों का आकार बढ़ने के साथ विशेषीकृत तथा औपचारिक संबंधों में वृद्धि हो रही, हमारे विचार, मानव वृत्तियाँ और कार्य के ढंगों में भी बहुत तेज़ी से बदलाव परिवर्तन होता जा रहा है, ठीक है। वर्तमान समाज को हम जन समाज अथवा पुंज समाज कहते हैं, या समाज वे हैं जिनमें धर्मों, भाषाओं और संस्कृतियों के लोग साथ साथ रहते हैं तथा इनमें सामाजिक गतिशीलता तेज़ी से बढ़ती जा रही है, ठीक है। मतलब कि दिन प्रतिदिन वो गतिशीलता मतलब एक गति बहुत तेज़ी से बढ़ती जा रही है, ठीक है। कोई स्पीड एक, एक होता नहीं कि हम पैदल चल रहे हैं, एक होता है कि हम दौड़ के चल रहे हैं, ठीक है। तो क्या था ना, पहले पैदल पैदल चलते थे, लेकिन अब ऐसा सिस्टम आ गया है, इतना सामाजिक परिवर्तन हो रहा है कि अब हम दौड़ने वाला, ठीक है, अब दौड़ रहे हैं, ठीक है, तो वो उस तरह का परिवर्तन हो रहा है, मतलब तीव्र गति से। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और यहाँ पर पॉइंट है भी कि सूचना प्रौद्योगिकी के प्रकार बताइए, कई प्रकार के होते हैं, ठीक है, टेलीविज़न, रेडियो, बहुत सारे प्रकार के होते हैं सूचना प्रौद्योगिकी, जिनके बारे में से आपको नॉलेज, आपको सूचना मिलती है, ठीक है, ऑनलाइन माध्यम से, ठीक है। तो रेडियो, टेलीविज़न, मोबाइल, ठीक है, ये सब बहुत सारी चीज़ें आ गई, ठीक है। तो ये सब हैं, अ, सूचना प्रौद्योगिकी के प्रकार। और अगला क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल का, जो कि परीक्षा में कई बार आ चुका है, धर्मनिरपेक्षीकरण, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है, आएगा परीक्षा में पक्का, तैयार कर लीजिएगा। और जो क्वेश्चन का उत्तर है ना, वो बेसिक मतलब सिंपल भाषा में आप लोगों के समझ मैंने रखा है, यानी कि बहुत सारे हार्ड वर्ड हों जिस, जिसको आप समझ ना पाएँ, ठीक है। बेसिक सा जैसे कि धर्मनिरपेक्षीकरण है, ये है कि धर्मनिरपेक्षीकरण अथवा लौकिकीकरण जो है वो प्रक्रिया है जिसमें परिणाम स्वरूप किसी समाज में धर्म के आधार पर सामाजिक व्यवहार में भेदभाव समाप्त किया जाता है, इसको हम धर्मनिरपेक्षीकरण कहते हैं, ठीक है। स्वतंत्रता प्राप्त के बाद, यानी कि जब हमारा देश लागू हुआ, संविधान लागू हुआ, उसके बाद भारत में भी जो पहले धर्म निरपेक्ष राज्य नहीं था, ठीक है, हिंदू और मुस्लिम धर्मों के अनुयायी सर्वाधिक हैं और उनका व्यवहार जो उनके धर्म पर आधारित है, एक दूसरे का विरोधी है। और अब धर्मनिरपेक्षीकरण की बात की जा रही, वास्तव में धर्मनिरपेक्षीकरण, अ, जो बुद्ध, ठीक है, बुद्धिवाद पर आधारित है और आधुनिकीकरण के लिए आवश्यक है कि, ठीक है, मतलब कि आधुनिकीकरण, अ, जो है इसके लिए आवश्यक है कि चूँकि प्रत्येक समाज अब आधुनिकीकृत होना चाहता है, यही कारण है कि धर्मनिरपेक्षीकरण को आश्रय दे रहा है। मतलब कि इसमें क्या है, धर्म लेकर कोई भी ऐसा विवाद ना हो, कोई भेदभाव ना हो, ठीक, उसको समाप्त किया जाता है और यही मुख्य उद्देश्य है धर्मनिरपेक्षीकरण का। तो इसके बारे में लिख सकते हैं, काफ़ी अल्प क्वेश्चन, अलग-अलग जो हमारे विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग परिभाषा भी इसकी याद रखेंगे। और सामाजिक परिवर्तन के कुछ सिद्धांत है जो कि कई बार परीक्षा में आ चुका है। सामाजिक परिवर्तन के दो मुख्य सिद्धांत है, पहला है रेखीय सिद्धांत, दूसरा है चक्रीय सिद्धांत। इनके बारे में जरूर रट लेंगे, जब जब मैंने परीक्षा में ये मतलब सोशियोलॉजी थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा दी, ये दोनों प्रश्न आए हैं तो जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। रेखीय सिद्धांत और चक्रीय सिद्धांत, सामाजिक परिवर्तन के दोनों सिद्धांत, रेखीय और चक्रीय। टॉप लेवल का क्वेश्चन हमेशा फंसता है और इस बार भी पूरी उम्मीद है फंसेगा फंसेगा। ये पूरी की पूरी पीडीएफ हमने आप सभी के लिए तैयार की है और वीडियो में जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं वही वही आप इस पीडीएफ से तैयार कर लीजिएगा। इस वीडियो का मतलब इस जो पीडीएफ है इसका जो आ, पूरा पीडीएफ है ये आपको Telegram व्हाट्सएप पे हम दे देंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड करके तैयार कर लीजिएगा। और कुछ दिन पहले हमने एक और महासंग्राम वीडियो समाजशास्त्र की अपलोड की थी थर्ड सेमेस्टर की, अगर आप वो वीडियो देख लेते हैं और ये देख लेते हैं तो गारंटी है आप लोग पचहत्तर में से कम से कम पचहत्तर में से कम से कम पचास से साठ नंबर आसानी से ले आएंगे, कोई रोक नहीं सकता कम से कम। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।